तो यहाँ पे देखिए इसमें जो लेंथ है वो कितनी दी गई है, फाइव सेंटीमीटर, यहाँ पे ब्रेथ दी गई है फाइव सेंटीमीटर और जो इसकी हाइट है वो यहाँ पे दी गई है four centimetre. Volume find out करना है हमें cuboid का, तो cuboid का जो वॉल्यूम है उसका फॉर्मूला है length multiply breadth multiply height. Length है यहाँ पे फाइव सेंटीमीटर, ब्रेथ है यहाँ पे फाइव सेंटीमीटर और हाइट है यहाँ पे फोर सेंटीमीटर। मल्टीप्लाई कर लेंगे, ये हो जाएगा फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव जा ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड, ठीक है, तो हंड्रेड सेंटीमीटर क्यूब। इसका ये फर्स्ट पार्ट आ गया। अब देख लेते हैं हम इसका पार्ट नंबर बी। तो बी में हमें जो लेंथ है वो कितनी दी गई है, ये दी गई है फोर्टी फाइव मिलीमीटर और ब्रेथ यहाँ पे दिया गया है कितना, थर्टी मिलीमीटर और हाइट यहाँ पे दिया गया है टेन मिलीमीटर, ठीक है। तो वॉल्यूम का जो फॉर्मूला है वो क्या होता है, length multiply breadth multiply height, ठीक है ना। Cuboid का जो वॉल्यूम का फॉर्मूला है वो ये है। अब हम यहाँ पे इसकी जो डायमेंशन है उनको मल्टीप्लाई में कर लेते हैं। तो लेंथ कितना है यहाँ पे, ये है forty five millimetre and multiply base है इसका थर्टी मिलीमीटर एंड हाइट है यहाँ पे टेन मिलीमीटर, ठीक है। मल्टीप्लाई कर लेंगे इनको, तो मल्टीप्लाई करने पर यहाँ पे आ जाएगा इन तीनों को, देखिए ये आ जाएगा थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री फोर जा ट्वेल्व और one thirteen, one thirty five, एक दो, दो जीरो और इसमें तो ये आ जाएगा मिलीमीटर क्यूब, ठीक है। अब हम देख लेते हैं इसका पार्ट सी। तो सी पार्ट में देखिए हमें यहाँ पे जो लेंथ है वो दी गई है ट्वेल्व सेंटीमीटर और ब्रेथ यहाँ पे दी गई है वन पॉइंट टू सेंटीमीटर, हाइट दी गई है यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। अब यहाँ पे हम निकाल लेते हैं इस cuboid का वॉल्यूम। तो ये होगा length multiply breadth multiply height. Length देखिए यहाँ पे है ट्वेल्व सेंटीमीटर और जो ब्रेथ है यहाँ पे वो है वन पॉइंट टू सेंटीमीटर और हाइट है यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। अब क्या करते हैं, इनको मल्टीप्लाई कर लेते हैं हम यहाँ पे, तो ये आ जाएगा ट्वेल्व, है ना, मैं इसको ऐसे ले लेता हूँ, multiply twelve upon ten and multiply five upon ये हो जाएगा टेन। तो ये कट कर लेता हूँ मैं, फाइव वन जा फाइव टू जा और ये टू सिक्स जा ट्वेल्व, ठीक है। तो ये आ जाएगा यहाँ पे कितना, ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू अपॉन में ये आ जाएगा टेन, ठीक है। इसको डेसिमल में कन्वर्ट कर देंगे तो ये आ जाएगा seven point two centimetre cube. अभी देख लेते हैं हम इसका part number D, question number two का। तो ये देखिए यहाँ पे जो लेंथ है वो दी गई है वन पॉइंट टू मीटर और जो ब्रेथ है वो यहाँ पे दी गई है कितनी, जीरो पॉइंट नाइन मीटर और जो हाइट है वो यहाँ पे दी गई है जीरो पॉइंट सेवन मीटर। तो इसका निकाल लेते हैं हम वॉल्यूम। तो वॉल्यूम कितना है यहाँ पे, ये देखिए Length multiply breadth multiply height, cuboid का जो volume है उसका फॉर्मूला। तो ये हो जाएगा यहाँ पे 1.2 मीटर लेंथ, ब्रेथ कितना है 0.9 मीटर और जो हाइट है वो कितना है 0.7 मीटर, ठीक है। तो जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, देखो ट्वेल्व नाइन जब वन हंड्रेड एट आएगा, ठीक है। मैं ऐसे लिख लेता हूँ इसको, हट, पॉइंट हटा देता हूँ मैं यहाँ से, है ना। तो ये twelve multiply nine multiply seven upon के कितना आ जाएगा यहाँ पे, अपॉन में थाउजेंड, ठीक है। तो 108 आएगा, 108 मल्टीप्लाई सेवन तो ये आ जाएगा सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स एंड सेवन वन जा सेवन, तो ये आ गया सेवन फिफ्टी सिक्स। आप इसको डायरेक्ट भी कर सकते थे, यहाँ पे वन टू थ्री तीन डिजिट है तो ये आ जाएगा zero point seven five six metre cube.